तो वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी के अपने चैनल SKM study फिर से स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली, इंपॉर्टेंट क्यों है अभी आपको पता चल जाएगा, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, बस आप हमारे साथ बने रहेंगे तो ठीक है। चलिए यहाँ पे देखते हैं, आपको अच्छी तरीके से हम बताने वाले हैं और अच्छी तरीके से समझाने वाले हैं क्या चीज़ पढ़ेंगे। तो अगर आप 2023 बोर्ड की कक्षा 12 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को क्या करना है, चैनल को ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा उन अपने मित्रों तक फैलाना है जो अभी 2023 बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको इसकी Pdf मिलेगी। Pdf कहाँ मिलेगी? SKM study Telegram channel पर और SKM study classes dot com website पर और SKM study का जो ऑफिशियल ऐप है तो आपको वहाँ पर मिल जाएगा इसका स्टडी मटेरियल। और बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से आपको हम समझाने का प्रयास करेंगे। क्लास ट्वेल्थ सब्जेक्ट फिजिक्स की बात करेंगे। इसमें देखिए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए आता है, क्या आता है, ओ कूलाम का नियम। आखिरकार कूलाम का नियम है क्या, इसके बारे में चर्चा करेंगे और आपको अच्छी तरीके से हम बताने का प्रयास करेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, बस आपको हमारे साथ बने रहना है, अच्छी तरीके से हम समझाने का प्रयास करेंगे। चलिए यहाँ पे देखते हैं कि कूलाम का नियम आखिरकार होता क्या है। दो बिंदु आवेशों के मध्य बल, अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो दो बिंदु आवेशों के बल यानी कूलाम के नियम को एक तरीके से और हम जानते हैं कि दो बिंदु आवेशों के बल, जैसे हम मान लेते हैं इसमें क्या करा है, दो बिंदु आवेश। ध्यान समझिएगा, इसको अच्छी तरीके से समझिएगा, बहुत ही आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होगी। जैसे हम कहते हैं एक हमारा बिंदु आवेश Q1 है और एक हमारा बिंदु आवेश Q2 है, ठीक। यहाँ पर हम कह देते हैं हमारे दो बिंदु आवेश हैं, ठीक है। अब इन दो बिंदु आवेशों के बीच जो मध्य बल लगेगा वो बल क्या होगा, उस बल की चर्चा करते हैं और आपको हम अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करते हैं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट देखिए, जैसे Q1 हो गया, Q2 हो गया, ठीक है। अब Q1 Q2 के बीच जो बल लगेगा, मान लेते हैं यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है, R है, कितना है, R है। अब हम यहाँ से देखते हैं कि इनके बीच जो बल लग रहा है, ठीक है, उस बल को फाइंड आउट करेंगे किसके नियम की सहायता से, कूलाम के नियम की सहायता से। कूलाम ने एक नियम दिया था, वो नियम क्या था, इस बल को निकालने का नियम था। तो इस नियम को चलिए हम पढ़ते हैं और आपको अच्छी तरीके से हम बताते हैं और इसमें कितनी कंडीशंस हैं आपको उनको भी बताएंगे, ठीक है। चलिए अब देखेंगे पहले कूलाम ने क्या कहा, क्या कहा कि निर्वात अथवा वायु में स्थित दो आवेशों के मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का निर्धारण कूलाम के नियम के द्वारा करते हैं। हम क्या कह रहे हैं इसमें, क्या कह रहे हैं कूलाम जी, क्या कह रहे हैं कि अगर दो आवेशों के मध्य, देखिए जो हमारे दो आवेश हैं आपके यहाँ पे Q1 और Q2, इनके मध्य जो बल लग रहा है वो बल आकर्षण बल या प्रतिकर्षण बल का निर्धारण कूलाम के नियम के द्वारा करते हैं। इसमें जो आकर्षण लगेगा और प्रतिकर्षण लगेगा उसका जो निर्धारण हम करेंगे वो कूलाम के नियम से करेंगे। यही आपके लिए मेन बात है, मुख्य बात है समझना, ठीक है। चलिए कूलाम के नियम के अनुसार क्या पढ़ने वाले हैं और अच्छी तरीके से हम समझाने वाले हैं। देखिए आप लोग कहीं जाइएगा मत, और आप लोग क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। चलिए कूलाम के नियम के अनुसार देखिए दो स्थिर आवेशों के मध्य पहली कंडीशन हमारी क्या होनी चाहिए, जो आवेश हैं हमारे जैसे Q1 और Q2 जो आवेश हैं ये हमेशा स्थिर होने चाहिए। क्या होने चाहिए? स्थिर रहने चाहिए, ठीक है। दो स्थिर आवेशों के मध्य कार्यरत बल, जो इसमें बीच कार्य जो बल कार्य करेगा आवेशों Q1 और Q2 के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, क्या आवेशों Q1 और Q2 के क्या होगा, अनुक्रमानुपाती होगा तथा उनके मध्य दूरी R के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती, ठीक है, तथा उनके मध्य दूरी जो है R के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। ये लाइन जो है दो बार हो गई है, तो ये आपको थोड़ा देख लेना है, ठीक है, देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको थोड़ा नहीं लिखना है क्योंकि दो बार लिख दिया गया है, ठीक है। तो ये समझ में लेना आपको कि दो स्थिर आवेशों के मध्य कार्यरत बल आवेशों Q1 Q2 के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती तथा उनके मध्य दूरी R के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो ये आपके लिए समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला हमारा क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखिए पहली पॉइंट हमारा यही है कि यह जो बल है उनके बीच जो आवेश हैं वो बल के अनुक्रमानुपाती होगा। अगर हम आवेश बढ़ाएंगे तो बल बढ़ेगा, आवेश हम घटाएंगे तो बल हमारा घटेगा। ये आपके लिए समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके लिए एक टॉपिक ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला टॉपिक देखिए। अगला देखिए क्या कह रहा है कि F is direct inversely proportional to one upon R square, समीकरण नंबर दो। क्या F is inversely proportional to one upon R square, समीकरण नंबर दो। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए प्रश्न होगा। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो ये क्या कह रहा है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब भी आपको समझा देते हैं। यदि हम आर का मान बढ़ाएंगे, किसका मान, आर का मान अगर हम बढ़ाते हैं, ठीक है, तो जो एफ का मान है वो घटेगा। क्या होगा, घटेगा। ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। जैसे वन अपान अगर हम थ्री करेंगे, जैसे वन अपान वन करते हैं तो वन आता है, अगर टू करेंगे तो वन से हाफ हो जाएगा, थ्री करेंगे तो तीन पार्ट हो जाएगा, चार करेंगे चार पार्ट हो गया, यानी कि जो यम वन है वो हमेशा पार्ट वाइज डिवाइड हो रहा है और कम होता चला जा रहा है। अगर यही बात करते हैं, अगर हम कम रखें, वन से कम रखें, तो वो जो डिवाइडेशन है वो क्या होगा, कम होता चला जाएगा, तो एफ का मान क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। इसीलिए हम कह रहे हैं कि अगर हम आर का मान बढ़ाएंगे, क्या आर का मान बढ़ाएंगे तो जो एफ का मान है वो घटेगा, ठीक है, एफ का मान घट जाएगा। यदि आर का मान हम कम करेंगे, किसका मान, आर का मान अगर हम कम करते हैं तो जो उसका बल है वो बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ध्यान समझ गए आप लोग, ये चीज़ है आपके लिए। चलिए अब समीकरण नंबर एक और दो को सॉल्व करेंगे। F is directly proportional to Q one upon Q Q one Q two upon R square. जहाँ देखिए अगर हम अनुक्रमानुपाती को हटाते हैं तो क्या आएगा, के आएगा, Q one Q two upon R square. तो यहाँ पर के का मान एक आप लोग जानते होंगे, के बराबर नाइन इंटू टेन की पावर नाइन न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर। तो यहाँ से और थोड़ा सॉल्व करेंगे तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, नाइन इंटू टेन की power nine Q one Q two upon R square. तो के का मान एक और भी होता है, क्या होता है, one upon four pi epsilon naught, ठीक है। तो आगे चलिए, एफ बराबर क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, ठीक है। एप्सिलॉन नॉट का मान कितना होगा, वायु अथवा निर्वात की वैद्युतशीलता है। क्या है ये, वायु अथवा निर्वात की वैद्युतशीलता है, जिसका मान क्या होता है, इसका मान भी देख लीजिए आप लोग, इसका मान कितना होगा, कितना होगा इसको ध्यान से देखिए, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व कूलाम स्क्वायर न्यूटन प्रति मीटर, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, ठीक है। विमीय सूत्र की बात करते हैं, विमीय सूत्र क्या होगा, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस थ्री, टी की पावर फोर, ए की पावर टू, ठीक। अब केस फर्स्ट की बात करते हैं, इसमें भी आपको केस मिलेंगे, अब उनको थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे और अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। यदि स्थिर आवेशों के मध्य, किसके, स्थिर आवेशों के मध्य वायु अथवा निर्वात के अतिरिक्त अन्य कोई माध्यम स्थित है। मान लेते हैं कि यहाँ पे हमने शुरू में क्या लिया था, वायु और निर्वात लिया था। अब उसके अलावा अगर कोई और अन्य माध्यम हम लेते हैं तो कूलाम का मान, कूलाम जो बल का मान है कूलाम के नियम से क्या हो जाएगा, F is equal to one upon epsilon Q one Q two upon R square. यहाँ पे कोई अगर माध्यम हम रखते हैं तो ठीक है। जहाँ पर देखिए कह भी रहा है कि जो एप्सिलॉन है माध्यम की विद्युतशीलता है, क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता है। अब केस सेकंड की बात करते हैं, यदि स्थिर आवेशों के मध्य, किसके मध्य, स्थिर आवेशों के मध्य स्थिर पदार्थ का जो परावैद्युतांक है के है, तो एप्सिलॉन बराबर क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट इंटू के। क्या एप्सिलॉन बराबर क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट इंटू के। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught into K Q one Q two upon R square, ठीक है। जहाँ पर देखिए जो हमारा एप्सिलॉन है वो एप्सिलॉन not के के बराबर हो जाएगा, तो यहाँ पर एप्सिलॉन not के रख देंगे, ठीक है। चलिए केस थर्ड की बात करते हैं। केस थर्ड में देखिए आपके लिए क्या चीज़ दिया गया है। तो सभी परावैद्युतों के लिए के का मान एक से अधिक होता है तथा धातु के लिए के का मान अनंत होता है, ठीक है। यानी अगर हम के का मान एक, यानी कि अगर परावैद्युतों की बात करें तो उसके लिए जो मान होगा, परावैद्युत का मतलब क्या होता है, जो उसमें एक इलेक्ट्रोलाइट भरे होते हैं, ठीक है, जो परावैद्युत यानी कि जो एक प्रकार से आप वैद्युत पर आधारित होते हैं वो चीज़ें जो इक्विपमेंट है, ठीक है। अब के का मान क्या होगा, एक से अधिक होगा, ठीक है, तथा धातु के लिए के का मान कितना होता है, अनंत होता है, कितना होता है, अनंत होता है। और F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square into R cap, ये हमारा सदिश रूप निकल कर आएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे और अपने साथियों तक इसको ज़रूर शेयर करेंगे और इसकी Pdf भी आपको मिल जाएगी SKM study के टेलीग्राम चैनल पर। तो मेरे प्यारे बच्चों, आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।